नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 12 अप्रैल 2022 और देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो, आज हम तीन इश्यूज़ पे बात करने वाले हैं। पहला तो है Diversity in unit unity. इस आर्टिकल में हम जानेंगे कि India इंटीग्रेटेड है, बट अगर हम लैंग्वेज के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो अलग-अलग एरिया में अलग-अलग लैंग्वेजेस हैं और आपको पता है कि लैंग्वेजेस के बेसिस पे हमारे यहाँ पर स्टेट्स का फॉर्मेशन भी हुआ है। तो इस केस में एक लैंग्वेज को अगर ये कहा जाए कि इसको आप सब मानो या इसको फॉलो करो तो वो मुश्किलें पैदा कर देगा, क्योंकि इसके पहले भी इस तरीके का चैलेंज क्रिएट हो चुका है एक लैंग्वेज को लेकर के। तो देखो, इसको पूरा हम डिटेल में समझेंगे। दूसरा आर्टिकल जो रहेगा, दूसरा issue climate in the city, कि भाई आज के टाइम पे Urbanization हमारे देश में बहुत ज़्यादा पेस पे चल रहा है, तो उस केस में हमें किस तरीके से Infrastructure इन्वेस्टमेंट करने चाहिए, किन चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए। तो पहले तो मुद्दों को डिस्कस करेंगे, क्या इश्यूज़ हैं, और फिर बाद में थोड़ा सोल्यूशन बताया जा रहा है उस पर नज़र डालेंगे। एक आर्टिकल रहेगा the larger battle for Pakistan, कि अभी की जो परिस्थितियाँ Pakistan में इमर्ज होके आ रही है उससे हमें क्या है, हमें क्या लिंक बनाने चाहिए, क्या हमारा रोल हो सकता है और क्या चैलेंज है असलियत में Pakistan के सामने। और लास्ट में एक ये आर्टिकल है जिसकी हम समरी लेंगे, जिसमें हम आरबीआई की जो पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की जो मीटिंग हुई है उसमें जो चेंजेस लाए गए हैं उसके, उसकी बात करेंगे। तो वैसे तो हमने ये डिटेल में देख लिया है, पर एक दो पॉइंट्स हमारे लिए एडिशनल मिलेंगे यहाँ पे, उनको हम जानेंगे। तो चलिए देखते हैं डिटेल में पूरे आर्टिकल्स को। फर्स्ट आर्टिकल है the larger battle for Pakistan, Raja Mohan ji के द्वारा, सी राजा मोहन जी के द्वारा लिखा हुआ ये आर्टिकल है। इनका ये कहना है कि Pakistan के में अगर देखें तो वहाँ पर जो पॉलिटिकल कॉन्वल्शन, that means एक इस तरीके का वायलेंट पॉलिटिकल अपहेवल जिसमें कि सत्ता पलट कर दी जाती है, ठीक है, उसमें हमेशा से एक जो आर्मी का रोल है ना, वो एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, आर्मी जो है वहाँ की, ठीक है। पर दूसरी तरफ हम हमारे साथ में रिलेशनशिप की बात करें तो हमारे यहाँ पर ज़्यादातर ये देखा जाता है कि Pakistan का इंटरनल मुद्दा है, जो कुछ भी हो रहा है वो वहाँ का खुद का इशू है, और साथ में हम दिमाग इतना ही लगाते हैं कि हमारे साथ में कौन रिश्ता अच्छा बनाना चाहता है। बट राइटर जो है उनका कहना है कि हमें थोड़ा सा शिफ्ट लाने की ज़रूरत है, क्योंकि Pakistan में जो अभी चेंज आए हैं उनमें एक डिफरेंट मैनर में अप्रोच देखने को मिल रही है और डिफरेंट काइंड के अभी चैलेंजेस भी हैं इंटरनली, जिनके बारे में हम जानते भी हैं। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि Pakistan की जो स्ट्रेटजी है अभी जो करंट, करंट क्राइसिस को टैकल करने की, चाहे वो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की बात करो या जियो पॉलिटिक्स की बात करो या फिर आप इन, इंट्रा, इंट्रा Pakistan issues की बात करें, तो देखो पा-, बात ऐसी है कि इंटरनल पावर स्ट्रगल ये कोई पहली बार तो हो नहीं रहा है, बहुत बार ऐसा हो गया है जब किसी भी प्राइम मिनिस्टर ने Pakistan की आर्मी को आंख दिखाई तो उसको उखाड़ फेंकने में टाइम नहीं लगाया गया। दूसरी तरफ ये तो इंटरनल मुद्दे हो गए। अब आप बात करो कि एक तरफ तो वेस्ट और यूएस एक तरफ हैं, ठीक है, और उसके अलावा अगर देखें तो चाइना रशिया दूसरे ग्रुप में है। तो एक तो सबसे बड़ी बात यह आ गई कि Pakistan के साथ में रिलेशनशिप रखने में इन दोनों धड़ों को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक कहते हैं ना Pakistan को रिकग्निशन दे के चलते हैं। कारण क्या है कि एक लोकेशन जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। क्यों? एक तरफ तो आप देख सकते हो ये सब कॉन्टिनेंट, साउथ एशियन सब कॉन्टिनेंट का पार्ट है Pakistan. दूसरा मिडिल ईस्ट से सीधे लिंक, यूरेशियन कंट्रीज़ की बात कर लो, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ की हम बात करें, वहाँ तक लिंक अप्रोच जाता है Pakistan का, और चाइना के साथ में भी अच्छी खासी सेटलमेंट है ज्योग्राफिकली। तो इन चीज़ों से क्या चीज़ क्लियर हो रही है कि Pakistan को इंटरनेशनली इग्नोर नहीं किया जाता है, ठीक है। Pakistan एक ऐसा पीस है हमारे एरिया का जो कि वाकई में कई रेलेवेंस बनाए रखता है। अब अफ़गानिस्तान है मान लो, अब अफ़गानिस्तान में कोई इशू क्रिएट हुआ तो Pakistan की रेलेवेंस पहले बनती है, ठीक है। तो उस केस में क्योंकि आप एक्सेसिबिलिटी किधर से लोगे, यूएसए ने भी तो तभी तो इंपॉर्टेंस दी ना कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ ने इतना ज़्यादा एंटरटेन किया नहीं जब 9/11 अटैक हुआ था यूएस पे और वॉर ऑन टेरर, ठीक है, ग्लोबल वॉर ऑन टेरर करके जो ऑपरेशन स्टार्ट किया था पूरा एक कि भाई कैसे भी करके अलकायदा को ख़त्म करना है, तालिबान को ख़त्म करना है, तो उसमें फिर Pakistan के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं निकल के आया था। तो ऐसे में Pakistan के लिए ये एक सबसे बड़ी चैलेंज की बात भी है कि इन दोनों ग्रुप्स में से वो कैसे बैलेंस क्रिएट करेगा। इसके अलावा कुछ इंटरनल इश्यूज भी हैं। इंटरनल इश्यूज में इकोनॉमिक इशू देखो, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी देखो, ये बहुत सारे बहुत चैलेंजिंग टास्क है जो Pakistan को अभी सामना करना है। अब देखो बात ऐसी है कि Pakistan में कोई भी गवर्नमेंट आती है ना, वो बेशक स्टेटमेंट जो है वो तो India पे देते हैं कि हाँ जी कश्मीर मुद्दे को सॉर्ट आउट करेंगे, वो सारी चीज़ें वो तो सरकार में आने का रहता है, बट प्राइम टारगेट जो है वो India के साथ एंगेज ना करके ओवरऑल पूरी सिचुएशन को सुधारना होगा, जिसमें इकोनॉमिक क्राइसिस, जिसमें अरबों रुपए का कर्जा है, डुरंड लाइन तालिबान के आने के बाद में Pakistan की जो वेस्टर्न बॉर्डर है वहाँ पे कुछ क्लियर नहीं हो पा रहा है कि कहाँ पर कौन से लोग, मतलब मन में आए जैसे लोग आते जाते रहते हैं, इश्यूज बहुत सारे हैं। और वहाँ पर भी जो अफ़गान लोग रहते हैं वो चाहते हैं कि हम अफ़गानिस्तान के साथ इंटीग्रेट हो या फिर एक अलग से हम दोबारा दूसरा या तीसरा कोई सेगमेंट निकाल के लेके आ जाए। तो डुरंड लाइन सेटल करनी ज़रूरी है। पहले तो देखो India अफ़गानिस्तान को सेपरेट कर दी थी, बट पार्टीशन के बाद में डुरंड लाइन सारी की सारी किसके पास चली गई? Pakistan के पास। तो India, Pakistan और अफ़गानिस्तान को सेपरेट करने वाली इंटरनेशनल लाइन है। इसके आगे मेजर जो मिडिल ईस्ट में जो अलाइज हैं किसके, Pakistan के, उनके साथ में अपने रिलेशनशिप को बैलेंस करना, चाहे फिर वो आप देख लो ईरान की बात करो, यूएई, सऊदी अरब और टर्की, इनके साथ में अपनी एंगेजमेंट्स को कैसे बैलेंस करेगा वो देखने वाली बात है। इसके आगे और इन सब में सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग Pakistan के साथ ये है कि जो रिलेशन अभी यूएसए के साथ चल रहे हैं या फिर जो चाइना के साथ चल रहे हैं उसमें कैसे बैलेंस करेगा, जहां पर यूएस चाइना एक दूसरे के गले पे तलवार लगा करके खड़े हैं कि मैं काटूं या मैं काटूं, ठीक है। तो ऐसे में Pakistan इन दोनों में से किसको चूज़ करेगा? तो दुनिया दो ग्रुप्स में डिवाइड हो चुकी है जब से यूक्रेन वॉर हुआ है, ये भी क्लियर है। एक चीज़ कि Pakistan अब यूएसए के स्टैंड की तरफ फेवर करेगा या रशिया की तरफ। India की डिफ़िकल्टी तो बेशक है ही कि भाई यूएस की तरफ जाए या रशिया की तरफ जाए, किसका स्टेटमेंट दे। तो India ने तो बीच का रास्ता निकाल दिया कि भाई हम तो शांति के दूत हैं, शांति की तरफ जाएंगे। तो यहाँ पर जितनी सिचुएशन हम डिफ़िकल्टी वाली फेस कर रहे हैं ना, उतनी सिचुएशन उससे भी कई गुना ज़्यादा मुश्किलें हैं Pakistan के पास में, क्योंकि हम कम से कम एक स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी तो रखते हैं ना, हम डिसीजन लेने से पहले किसी आका से परमिशन नहीं लेनी होती, क्योंकि कहीं ना कहीं हमने बहुत इकोनॉमिक प्रोग्रेस भी इंश्योर की है, तो हम इंडिपेंडेंटली एक कहते हैं ना कि रोल प्ले कर पा रहे हैं, और साथ में जो एक होती है ना कि डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप है वो भी एक अलग लेवल की है। जबकि Pakistan में तो सारा बिल्कुल ओपन है, ठीक है। ओपन का मतलब हो गया कि वहाँ पर तो क्लियर कट एकदम स्टेटमेंट दे दिए जाते हैं, जैसे इमरान खान के स्टेटमेंट की बात करें कि भाई यूएस ने हमें इस तरीके से यूज़ किया, हमारे पहले जो प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने बहुत गलत कदम उठाए हैं। ऐसे में हमने प्रीवियस एक आर्टिकल भी डिस्कस किया था कि वो अटैक यूएस पे नहीं था, वो अटैक आर्मी में था, आर्मी पे था, Pakistan की आर्मी पे, कि आर्मी जो है वो यूएसए के सपोर्ट से ही सारे काम करती है Pakistan में, ठीक है। तो वो चीज़ें क्या शो करती हैं कि कैसे भी करके अफगानी ये Pakistan जो है वो एक टाइट ऑफ वॉक पे जाने वाला है, ठीक है। अब चाहे कोई पॉलिटिकल रिजीम में कोई वहाँ पे प्रधानमंत्री बन के आए। इसके आगे अभी जो पॉलिटिकल ट्रेजेक्ट्री आएगी उसके सामने दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स निकल के आएंगे Pakistan में। पहला तो देखो सिविल मिलिट्री रिलेशंस। इसमें तो क्या है कि अभी तक जितनी बार भी अफगानिस्तान ये सॉरी Pakistan से जितने भी प्राइम मिनिस्टर्स को रिमूव किया है उसमें आर्मी का क्लियर कट रोल रहा है कि जिस भी प्राइम मिनिस्टर ने आर्मी को उंगली दिखाई तो आर्मी ने उसको परमानेंटली रिमूव कर दिया। बट अब की बार थोड़ा सा डिफरेंट अप्रोच देखने को मिली है। वो कैसे कि इमरान खान का जो रिमूवल है उसमें इंट्रा एलिट स्ट्रगल ज़्यादा देखने को मिल रही है। मतलब ये कि आमने सामने की जो दो पार्टीज़ हैं या फिर जो लोग पकड़ बना करके रखते हैं Pakistan के सिस्टम में, आर्मी को एक बार थोड़ा साइड में रखो, ठीक है, उन लोगों का उन लोगों के स्ट्रगल के चलते इमरान खान को रिमूव किया गया है, मतलब जो दिखा है ऊपर से।
दूसरा, जो इमरान खान का रिमूवल है उसमें मिलिट्री का इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है। एक तो पहले क्या था, डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट था, अब इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है। इसका मतलब क्या हो गया कि Pakistan एक तरीके से ये शो कर, मतलब पाकिस्तानी आर्मी इस तरीके का ट्रेंड शो करना चाहती है इंटरनेशनली कि जी हमारे यहाँ पर डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेटिक मैनर में ही इमरान खान को हमने रिमूव किया है। बेशक इमरान खान फेल हो गए नया Pakistan बनाने में, ठीक है, पर हाँ ये चीज़ पक्की है कि जो पुराना Pakistan था ना उसमें चेंज बहुत आए हैं। उन चेंजेस को देखते हुए लगता नहीं है कि पुराना Pakistan फिर से आ पाएगा। मतलब वही चीज़ कि अब आर्मी एक तरफा अपनी तरफ से कोई भी कदम हटा करके उठा करके और किसी पीएम को रिमूव करे, इसके लिए अब आर्मी को सोचना पड़ेगा। इसके लिए क्या हो गया, अब क्या डेमोक्रेटिक मैनर, डेमोक्रेटिक रास्ता चूज कर लिया है। पावर तो आर्मी की ही है पर डेमोक्रेटिकली ये रिमूवल किया गया है इमरान खान का। इसके पहले आईएसआई चीफ की अपॉइंटमेंट को लेके भी एक रिफ्ट देखने को मिली थी। किसके बीच में? एक तो पाकिस्तानी आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा और दूसरी तरफ पाकिस्तानी प्राइम, फॉर्मर पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, इन दोनों के बीच में तो वो एक रिफ्ट थी ना, गैप था, उसने ही हाईलाइट किया था कि दोनों के बीच में कितनी टेंशन्स क्रिएट हो रही हैं या फिर कैसे एक कहते हैं ना कि अंडरस्टैंडिंग प्रॉपर नहीं बन पा रही है। ठीक है, आज अगर देखी जाए ना तो जितने रिटायर्ड आर्मी ऑफिशियल्स हैं Pakistan के, वो इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं और ये कोई सीक्रेट नहीं है। ठीक है, एक तरफ तो पा-, पाकिस-, पाकिस्तानी आर्मी में करंट जो पकड़ है, ठीक है, जनरल बाजवा, उनका जो टेन्योर है वो एक्सटेंड किया जाता है, ठीक है, इमरान खान के द्वारा, और वो ही फिर जावेद बाजवा जो है वो रिमूव, रिमूव कर देते हैं इधर इनडायरेक्टली दूसरे एलिट्स को इम्पोज करते हुए इमरान खान को, राइट। तो इस तरीके से ये बात आ जाती है देखो कि जो अभी टेंडेंसी है Pakistan की पॉलिटिक्स की वो कुछ ऐसी है कि इमरान खान को एक अच्छा पॉलिटिकल लीडर के तौर पे कोई कंसिडर करे या ना करे, बट एक चीज़ बड़ी क्लियर है कि जिस तरीके से अभी इमरान खान के रिमूवल के ऑर्डर्स आए या रिमूवल के लिए जो प्रोसीडिंग्स हुई, उसके बाद में जो जनता रोड पे आई हुई है ना, वो बिल्कुल क्लियर कट स्टेटमेंट दे रही है कि इमरान खान ने जो बातें भी कही हैं उनके फेवर में हम लोग खड़े हैं। ठीक है, अब सवाल यहाँ पर ये आ जाता है कि इमरान खान ने तो यूएसए को क्रिटिसाइज़ कर दिया, इमरान खान ने आर्मी पे भी सवाल उठाए हैं, तो अब अगर यहाँ पर इन दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें यूएस और Pakistan की आर्मी के लिए, तो वहाँ के लोगों के दिमाग में इमरान खान के लिए अगर फेवर है तो यूएस और पाकिस्तानी आर्मी के खिलाफ उनकी सोच अपने आप बन गई।
तो यही चीज़ अपने आप में आने वाले प्राइम मिनिस्टर के लिए चैलेंजिंग होगी कि कैसे वो अपने जनता को आर्मी के फेवर में ला पाएंगे, या फिर आर्मी के आर्मी के इतने अगेंस्ट में ना जाए फिर भी यूएस की तरफ अगर जाना चाहे तो वो चैलेंजिंग होगा। क्योंकि जिस तरीके की अभी सिनेरियो क्रिएट हो रही है वो ये उनका उसका ये पॉइंट आ रहा है जो कि सेकंड पॉइंट से हम लिंक कर रहे हैं। फर्स्ट पॉइंट तो आपका हो गया पॉलिटिकल सिस्टम का सारा का सारा, ठीक है, आर्मी का क्या रोल है, इमरान खान की पकड़ कितनी है, वो सारी, और ओल्ड Pakistan नहीं आएगा चाहे नया Pakistan ना बना हो। दूसरा जो पॉइंट है उसको हम कंटिन्यू करें तो वही पहले पॉइंट से लिंक होगा कि Pakistan की इकोनॉमिक क्राइसिस इतनी बुरी हो चुकी है जिसकी हद नहीं है। सोशल कॉन्ट्राडिक्शन, वहाँ की सोसाइटी में सेक्ट्स को लेकर के लड़ाइयाँ होती रहती है, बॉम्ब ब्लास्ट होते, होते रहते हैं, तो एक पोलराइजेशन बहुत ज़्यादा हो चुका है Pakistan का। तो उस केस में अगर देखा जाए तो Pakistan में जो डेमोक्रेटिक मैनर में इमरान खान को रिमूव करके नए प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो भाई बात ऐसी है कि उनके लिए भी रास्ता कोई आसान नहीं है, क्योंकि Pakistan को जितने पैसे की ज़रूरत है वो पैसा आईएमएफ के पास में जाकर के लाना होगा, और आईएमएफ के पास में जाने का मतलब हो गया यूएस से रिलेशन अच्छे करने, और यूएसए के लिए इमरान खान ने जो स्टेटमेंट्स दिए हैं उनका इम्पैक्ट वहाँ की जनता पर सीधा है। तो भाई बात ऐसी है कि पैसे की ज़रूरत भी है, पैसे देने वाले से वहाँ पर दुश्मनी भी ले रखी है, या फिर उनके खिलाफ में अभी करंट गवर्नमेंट ने क्रिटिसिज्म भी ज़बरदस्त, करंट का मतलब जो आउट गो आउटगोन जो गवर्नमेंट है उसने इस तरीके के स्टेटमेंट भी दिए कि भाई यूएसए ने हमारा बहुत मिसयूज़ किया है, हमें हमारी बर्बादी का कारण जो है वो केवल और केवल यूएसए रहा है, या फिर जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं। जैसे कि अभी एक नॉर्मल सी बात बोली जाए कि यूक्रेन की विजिट करके आए इमरान खान या कुछ स्टेटमेंट दिए, तो वेस्टर्न कंट्रीज़ ने अपनी तरफ से डिक्टाट रिलीज़ कर दिया कि Pakistan को ऐसा नहीं बोलना चाहिए, Pakistan को अपने स्टेटमेंट्स दोबारा लेनी चाहिए। तब इमरान खान ने इंडियन फॉरेन पॉलिसी को बहुत ज़्यादा प्रेज़ किया है कि देखो कितनी ज़्यादा स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी है उनके पास में, क्या India को कोई ज़रूरत कर सकता है क्या कि भाई आप अपने स्टैंड को चेंज करो, हमें ही क्यों कहते हैं, बोला हमारे पास हमारा जो पास्ट है वहाँ पर हमने गड़बड़ियाँ की हैं। तो एक जो होती है ना कॉन्शियंस जो होता है लोगों का, एक विवेक, उसको जगाने वाला सा एक स्टेटमेंट उस तरीके का माहौल बना दिया इमरान खान ने। ठीक है, तो बात ऐसी है इमरान खान के बाद में जो भी बंदा आ रहा है ना उनके लिए चैलेंजेस कम नहीं रहने वाले हैं। इसके आगे आप देख सकते हो कि रशिया चाइना एक तरफ, यूएस यूरोप एक तरफ, इसको India जिस तरीके से अपने हिसाब से ट्रैक कर रहा है, अपनी जो डिप्लोमेसी है कंटिन्यू हो रही है, वही चीज़ अभी Pakistan के सामने देखें तो बहुत ज़्यादा मुश्किलें आ रही हैं। ठीक है, इसके आगे नई सरकार और नई सरकार जो भी आएगी वो यूएस के साथ अपने रिलेशन अच्छे करेगी। पर वही बात है कि इमरान खान ने जिस तरीके का ट्रेंड सेट कर दिया कि नई जो सरकार है वो फॉरेन इंपोर्ट्स हैं, that means बाहर की सहायता के आधार पर ये अपनी सरकार बना रहे हैं। तो इस तरीके की बातें जो है ना वो बहुत ज़्यादा पोलराइजेशन क्रिएट कर देगी और आने वाली सरकार के लिए कोई रास्ता आसान नहीं रहने वाला है। इसके आगे अगर हम देखें तो इमरान खान ने अपनी स्टेटमेंट्स में जो प्रीवियसली जितने भी स्टेटमेंट्स आए हैं उनमें रिपीटेडली प्रेज किया India को, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। फिर आ जाती है चाइना की बात। तो चाइना है ना वो Pakistan को इतना ज़्यादा क्रिटिसाइज नहीं करता है। क्यों? एक तो क्या है, Pakistan सीधा झोली में जाके बैठा हुआ है चाइना के, जबकि आपको पता है कि यूएस ने Pakistan को major non non NATO ally का स्टेटस दिया हुआ है। ठीक है, इस पर बीजिंग इतना स्टेटमेंट नहीं देता है, क्योंकि वही बात है कि चाइना के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है Pakistan, क्योंकि एक तो कनेक्टिविटी आ रही है सीधी अरेबियन सी में, जैसे CPEC China Pakistan economic corridor की हम बात करें उसके थ्रू होते हुए। इसके अलावा जो उइगर मुस्लिम्स के साथ में कुछ भी अगर कर रहा है तो उसमें Pakistan जैसे कंट्रीज़ का सपोर्ट मिल जाता है बीजिंग को, तो वैसे चैलेंजेस कम हो जाते हैं। ह्यूमन राइट्स का जो इशू आता है वहाँ पर अपने चार पांच दोस्तों को तैयार करके रखता है कि हाँ जी डिफेंड करना है मुझे। जबकि दूसरी तरफ क्वाड को जैसे India ने ज्वाइन किया, या फिर जो चार कंट्रीज़ है क्वाड में, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, India, इन चारों ने मिलकर के जब कदम उठाने शुरू किए कि हाँ जी हमें भी इंटरनेशनल सिक्योरिटी, इंटरनेशनल पीस को स्टैब्लिश करने के लिए आगे काम करना है, तब चाइना ने उसको क्या बोल दिया, एशियन नेटो का नाम तक दे दिया है उसको। तो एक तरफ Pakistan की कॉपरे एंगेजमेंट वॉशिंगटन के साथ में, जो कि अब लग रहा है कि बढ़ेगी, दूसरी तरफ India की एंगेजमेंट, तो दोनों में चाइना का स्टैंड भी है वो क्लियर हो रहा है। ठीक है, पर एक चीज़ वही आ जाती है वापस से कि क्या यूएस उतना एंटरटेन करेगा, क्योंकि एक तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में अभी भी है Pakistan, दूसरा अभी तक भी जो बाइडन ने जब से प्रेसिडेंटशिप संभाली है तब से एक कॉल तक नहीं किया है Pakistan को। इसके अलावा Pakistan में अभी जो डिवीज़न है वो कुछ ऐसा है कि deep state represented by army और एक तरफ है इमरान खान की लीडरशिप, इनके बीच में गजब की राइवलरी है। डीप स्टेट का मतलब वो लोग जो बिल्कुल टिपिकल, कहते हैं ना कि टिपिकल पाकिस्तानी आइडियोलॉजी को प्रमोट करने वाले हैं, जो India के लिए टेररिज्म को प्रमोट करने में बिल्कुल एक परसेंट भी नहीं सोचते हैं, जिनको आर्मी का पूरा कॉपरेशन है और आर्मी को उनका कॉपरेशन है, जुगलबंदी अच्छी खासी। और एक तरफ है इमरान खान। तो देखने वाली बात अभी यह है कि India का क्या रोल हो, क्या India को दूर बैठ कर के इतना ही देखना है कि हाँ जी हम हमारे रिलेशंस कैसे अच्छे करें, या फिर Pakistan में जो तख्ता पलट हो रहे हैं उन तख्ता पलट में India को अपने इंटरेस्ट को सोचना चाहिए। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे लास्ट में छोड़ रहे हैं राइटर कि क्या हमें कुछ डिफरेंट सोचने की ज़रूरत है कि Pakistan के साथ केवल हमारे रिलेशंस की हम बात करें, जबकि वहाँ पर जो भी पॉलिटिकल कंटेंट कंटेस्टेशन है, जो लड़ाई हो रही है, उस पॉलिटिकल राइवलरी है, उसमें हमारा कुछ इन्फ्लुएंस का रोल होना चाहिए। तो लास्ट में आते आते ये क्वेश्चन मार्क छोड़ देते हैं। बताओ जी क्या होना चाहिए, अब आर्ग्यूमेंट दो आप, ठीक है, कमेंट बॉक्स में क्या वहाँ पर रोल होना चाहिए क्या नहीं। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है climate in the city. Article को लिखा है यहाँ पर माधव पाई जया ढिंडा और रिज, रेजित मैथ्यूज़ ने। देखो इस आर्टिकल में कोटेशन जो दिया जा रहा है वो तो है आईपीसीसी की जो लेटेस्ट रिपोर्ट का, मतलब आईपीसीसी की जो छठी रिपोर्ट है उसका थर्ड थर्ड जो पार्ट है वो अभी रिलीज़ हुआ है अप्रैल में ही, जिसमें ये है कि अर्बन प्लानिंग आपको अच्छे से करनी होगी जिससे कि क्लाइमेट का जो असर है उसको हम कंट्रोल कर सकें, क्लाइमेट चेंज का जो असर है। यूनियन बजट 2022 में भी जो सिटीज़ हैं उनकी प्रॉपर प्लानिंग के लिए एक हाई लेवल कमेटी स्टैब्लिश करने की बात की है, high level committee of planners, जिसमें इकोनॉमिस्ट भी होंगे, इंस्टीट्यूशंस का भी इन्वॉल्वमेंट होगा और एक प्रॉपर एक कहते हैं ना अर्बन सेक्टर पॉलिसी डेवलप करने का प्रोग्राम बनाने की बात की गई है बजट में कि भाई शहरों को कैसे हम तैयार करें। फाइनेंस मिनिस्टर ने ये कहा कि भाई जब तक इंडिया 100 साल का होगा तब तक हमारी 50% पॉपुलेशन शहरी हो जाएगी। तो इस केस में हमारे यहाँ पर मेगा सिटीज़, टीयर 2 सिटीज़ और टीयर 3 सिटीज़, इनको हम फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हैं। तो हमारा फर्स्ट टारगेट तो होना चाहिए कि मेगा सिटीज़ को हम सस्टेनेबल कैसे बना सकते हैं, फिर वो रोल मॉडल की तरह काम करे और उस चीज़ का जो इफ़ेक्ट है, कहते हैं ना कि एक वहाँ से लर्न करके स्पिल ओवर इफेक्ट बाकी सिटीज़ में भी आए, तो वो टीयर 2 और टीयर 3 सिटीज़ में भी देखने को मिले। हमारे पास में कुछ ऐसा ही प्रोग्राम, ऐसा ही प्लान होना चाहिए और वो इम्प्लीमेंट भी होना चाहिए। आज इंडिया में अपनी हिस्ट्री में अभी तक जितना ज़्यादा अर्बनाइजेशन हुआ है ना, उसमें हाईएस्ट लेवल पे अर्बन मतलब अर्बन एरिया की ग्रोथ अभी रजिस्टर की जा रही है। और साथ में ये भी चीज़ क्लियर है कि जो Infrastructure हमें 2050 में प्रेजेंट दिखेगा ना, उसका अभी तक आप मान के चलो केवल 1/4 हिस्सा ही डेवलप हो पाया है। चीज़ क्या क्लियर हो रही है कि अभी भी हमारे यहाँ पर जो मेन डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ हैं, इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट है, उसका जो 2050 तक हम टारगेट लेके चल रहे हैं उसका 3/4 मतलब 75% तो डेवलपमेंट बाकी है। तो अपॉर्चुनिटी एकदम ओपन है कि कैसे भी करके हम अर्बन प्लानिंग और डेवलपमेंट को long term point of view से देख करके, जिसमें इकोनॉमी, एनवायरनमेंट, सोशल इम्पैक्ट, तीनों चीज़ों पर ध्यान रखते हुए हम अर्बन प्लानिंग करें।
फिर से बता रहा हूँ कि 2050 में जो Infrastructure हमारे यहाँ पर अवेलेबल होगा उसका अभी तक केवल one fourth, twenty five percent infrastructure development हो पाया है, 75% तो अभी बाकी है। तो उसके लिए हमें एक अच्छे से प्लान करने की ज़रूरत है और वो प्लानिंग भी अच्छे से इम्प्लीमेंट होनी चाहिए, केवल कागज़ों पर प्लान होकर के रुकना नहीं होगा। देखो अर्बन Infrastructure डेवलपमेंट की हम बात करें तो उसमें आप देखो हाई इकोनॉमिक वैल्यूज़ तभी मिलती हैं जब आप ऐसे Infrastructure डेवलप करो जिससे कि हर एक एरिया, ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक सिटी में एक एरिया बहुत डेवलप्ड है और बाकी एरियाज हैं वो डेवलपमेंट में नहीं आ रहे हैं, या फिर अपर क्लास के लिए तो सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, लोअर या मिडिल क्लास, मिडिल क्लास को क्राइसिस का सामना करना पड़ रहा है और लोअर क्लास के लिए कुछ अवेलेबल नहीं है। तो ऐसे में एक तो इक्वल सेटअप तैयार करने की ज़रूरत है और एक इक्विटेबल ग्रोथ होनी चाहिए। इक्वल सेटअप का मतलब तो क्या हो गया कि आपके यहाँ पर एरिया वाइज देखो, मतलब रीजन वाइज देखो या फिर क्लास वाइज देखो, हर जगह पे डेवलपमेंट में आपको तीनों एस्पेक्ट देखने होंगे, इकोनॉमिक, एनवायरनमेंट और सोशल, तभी आप लंबा चल पाओगे। और इक्विटेबल, उन सारी सिस्टम्स का जो Infrastructure आज डेवलप कर रहे हो उनका फ़ायदा हमारी सोसाइटी के एक एक बंदे को होनी चाहिए, चाहे फिर वो वीकर सेक्शन से, सेक्शन से बिलोंग करता हो, वल्नरेबल सेक्शन से बिलोंग करता हो, या फिर जो एम्पावर्ड सेक्शन है उनसे बिलोंग करता हो। ठीक है, तो ऐसे में डेवलपमेंट का मेन टारगेट क्या होता है? इकोनॉमी। इकोनॉमिकल, एक तरीके से आउटकम्स को हम ज़्यादा फोकस में लेते हैं, पर वही चीज़ है कि अगर हम आज हमने डेवलपमेंट में एनवायरनमेंट और सोशल इम्पैक्ट को इग्नोर कर दिया ना, तो फिर वो इकोनॉमिकल आउटकम है ना वो नहीं मिल पाएंगे। वजह कोई Disaster आएगी या फिर सोशल स्ट्राइफ्स आ जाएंगे, राइट्स हो जाएंगे, दंगे हो जाएंगे, तो वो वैसे तोड़ देंगे फोड़ देंगे, मतलब क्या है फिर उन चीज़ों से। तो हमें डेवलपमेंट जब भी करना हो तो पहले हमें नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज़ को तो इग्नोर करने की आदत छोड़नी होगी, जैसे कि water pollution, climate change, flooding, extreme heat event, ये कॉमन हो चुके हैं, इनका इम्पैक्ट सीधा आएगा अर्बन Infrastructure और उसकी इकोनॉमिक वैल्यू पे। तो आपको पहले तो ये चीज़ें अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि इनको हम बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, इनको ध्यान में रखते हुए प्लान करें। मतलब कि हमें ऐसी सिटीज़ बनानी होगी जो Climate रेजिलिएंट हो, जो कंपैक्ट हो। ऐसा नहीं कि बहुत दूर दूर तक फैली हुई सिटीज़ हैं जिसमें कि इनटेक इतना ज़्यादा हो रहा है। इनटेक ज़्यादा होने की वजह से क्या होता है, अब आप, आपको पता है कि गाँव में प्रॉपर रोजगार की व्यवस्था ना होने की वजह से लोग मजबूरन अपने गाँवों को छोड़ करके और शहरों में आते हैं। तो इसके लिए केवल अर्बन प्लान करने से फ़ायदा नहीं होगा, आपको कंट्री साइड प्लानिंग भी करनी होगी, रूरल अर्बन प्लानिंग करनी होगी इंटीग्रेटेड मैनर में, मैनर में।
फिर जा कर के एक तो ये जो माइग्रेशन है, इतना जो हैवी माइग्रेशन हो रहा है, इसको आप टेम कर पाओगे, अंडर कंट्रोल कर पाओगे। इसके साथ में जो भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ हो रही हैं उसको आप देखो कि कितने लंबे समय तक आप उसको यूटिलाइज करना चाहते हो, तो उसी के हिसाब से आपकी प्लानिंग होनी चाहिए। एनवायरनमेंट पे उस पर्टिकुलर Infrastructure का कितना रोल आ रहा है। जैसे नॉर्मल है, कभी आप रेलवेज़ में आप ट्रेवल करते हो ट्रेन में, तो आप नोटिस किया करो कि इधर तो ब्रिज है बड़ा सारा ट्रेन का, क्योंकि वहाँ पर कोई रिवर फ्लो हुआ करती थी, और आजकल यहाँ पर सेटलमेंट्स हो गए, लोगों ने अपने घर बना लिए हैं, या फिर सरकार ने उनको अनुमति दे दी है कि घर बनाओ, या इलीगली उन्होंने घर बना लिए। तो ऐसे में ये कोई सस्टेनेबिलिटी वाला काम नहीं है। कल को ने एकदम से बाढ़ आ गई तो ये घर बह जाएंगे। क्यों? क्योंकि सीधी सी बात है कि एक रिवर के कोर्स में आपने मकान बनाया है, बस अभी पानी की कमी है इस वजह से आपका वो मकान बन गया। एक तो ये, दूसरा ये कि वो मकान बीच में आ जाता है ना, जब सेटलमेंट आ जाता है तो वो एक रिवर का जो फ्लो है वो भी डिस्टर्ब होता है, इकोलॉजी को भी कितना इम्पैक्ट आता है। तो ऐसे में मिनिमल क्लाइमेट, Climate इम्पैक्ट को देखते हुए, इक्विटेबल ग्रोथ को इंश्योर करते हुए हमें कुछ डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ पर ध्यान देना होगा। तो इसके लिए टाउन और कंट्री प्लानिंग, कंट्री प्लानिंग मतलब रूरल एरियाज में। तो अभी तक जितने भी एक्ट्स हमारे यहाँ पर अवेलेबल है ना, उनमें ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं। हमारे यहाँ पर एक्ट्स हैं ब्रिटिशर्स की लेगेसी वाले, मतलब अंग्रेज, अंग्रेजों ने जो सोच करके अपना मास्टर प्लान बनाया था ना सिटीज़ को डेवलप करने का, जिसमें एरिया, कोई भी एरिया किसी भी पर्टिकुलर एक एक्टिविटी स्पेसिफिक एलोकेट कर दिया, जैसे रेजिडेंशियल है तो केवल रेजिडेंशियल ही रेजिडेंशियल, इंडस्ट्रीज है तो केवल इंडस्ट्रीज ही इंडस्ट्रीज। तो ऐसे में एक प्लान ऐसा होना चाहिए जिससे कि आप एक, कहते हैं ना कि एक सेगमेंट को सेपरेट करके, ठीक है, एक सेगमेंट को सेपरेट करके आप होमोजेनस जोन क्रिएट करना चाहते हो जहां पर एक जैसी ही एक्टिविटीज़ दिख रही हैं, वहां पर थोड़ा सोचने की ज़रूरत है। ठीक है, जैसे अब सिंपल सी बात है कि कोई यहाँ पर बीच में सिटी सेंटर है, अब सिटी सेंटर के आसपास से अगर आप कोई शॉपिंग करने के लिए आओ और आपका रेजिडेंशियल एरिया है बिल्कुल अलग, तो वहाँ से आप व्हीकल लेकर के इतनी दूर जाओगे। अगर हर एक रेजिडेंशियल एरिया में सिटी सेंटर आराम से डेवलप अगर कर दिया जाए प्रॉपर तरीके से, जो कि आपको कई जगहों पे मिलेगा भी, तो उससे क्या होगा, एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, इससे क्या होगा कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आप रिड्यूस कर दोगे, एमिशंस को आप रिड्यूस कर पाओगे। तो मॉडर्नाइजेशन की तरफ जाने की ज़रूरत है। प्लानिंग जो है वो स्ट्रिक्ट डिवीजन की बजाय इंक्लूजन की तरफ जाने की ज़रूरत है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि रेजिडेंशियल, कॉमर्शियल, इंडस्ट्रियल सेगमेंट्स हैं। हाँ बिल्कुल, बहुत ही ज़्यादा पोल्यूशन वाली जो इंडस्ट्रीज़ है उनको आप अलग से प्लान करो, पर यह भी तो देखो ना कि जिस जगह पे आप इंडस्ट्रीज़ डेवलप कर रहे हो, क्या वहाँ की वो ज़मीन, वहाँ का वो एरिया इंडस्ट्रीज़ को सपोर्ट कर पाएगा? क्या पानी की अवेलेबिलिटी है वहाँ पर, क्या लेबर की अवेलेबिलिटी है वहाँ पर, क्या वहाँ पर जो रॉ मटेरियल है उसकी सप्लाई इजीली हो पा रही है। ये सारी चीज़ें देख करके फिर बाद में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पे फोकस करना होगा। कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ या फिर जो रेजिडेंशियल एक्टिविटीज़ हैं उनको भी आपको इसी तरीके से प्लान करने की ज़रूरत है। ओवरऑल बात क्या आ गई कि पहले जो प्लान हुआ करता था जिसमें मिक्सिंग को अवॉइड किया जाता था, अब आपको इंटरडिपेंडेंसी लाने की ज़रूरत है, जिससे इकोनॉमिक और सोशल इंटीग्रेशन जो पहले अवॉइड होता था वो अवॉइडेंस अब हम रोक पाएँ। क्योंकि अभी ज़माना भी बदल गया, टाइम भी बदल गया, पॉपुलेशन भी बहुत बढ़ गई है। India की अगर हायरार्की देखें हम सिटीज़ की, तो उसमें मेगा सिटीज़ हैं वो ड्राइवर पोजीशन पे बैठी रहती हैं। जो कुछ भी बड़ी सिटीज़ में होता है वही रेप्लिकेट होता है हमारी जो टीयर टू और टीयर थ्री सिटीज़ होती हैं, स्मॉलर टाउन्स होते हैं उनमें। तो हमारा मेन फोकस किस पे होना चाहिए कि जो भी इकोनॉमिक प्लानिंग, जो भी हम डेवलपमेंट कर रहे हैं मेगा सिटीज़ में, उन पर एक प्रॉपर मैनर में प्लानिंग हो। जो वही बात एनवायरनमेंट, इकोनॉमी और तीसरा आ जाता है आपका सोशल। ये तीनों तीनों जो इश्यूज हैं इन तीनों पर अच्छे से देखने की ज़रूरत है। और positive climate action, climate change एक अपने आप में रियलिटी है, इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते, ठीक है। देखो Climate चेंज वैसे तो होता नो डाउट, पर एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ ने इसको एक्सेलरेट कर दिया है, वो अपने आप में एक क्राइसिस का कारण बन जाती है। फिर इसके बाद में हमारे यहाँ पर सिटीज़ को डेवलप करने के लिए मास्टर प्लान्स बनते हैं। एक तो लंबा समय बीतता है उसमें, फिर बाद में आ जाती है इम्प्लीमेंटेशन का इशू, फिर उसकी अगर फंडिंग की बात करें तो फंडिंग प्रॉपर अलोकेट नहीं होती है। तो ऐसे में एक ऐसा मैंडेट, ऐसा प्रोविज़न होना चाहिए। कमी रहती है हमारे यहाँ पर किस चीज़ की कि आप अलग अलग सेक्टर में Infrastructure डेवलप कर रहे हो तो वहाँ पर एक इंटीग्रेशन अगर हो जाए तो क्या प्रॉब्लम है भाई। आप रोड भी बनाना चाहते हो, आप इलेक्ट्रिसिटी लाइन भी डालना चाहते हो, वाटर पाइप लाइन डालना चाहते हो और आप सीवर लाइन भी डालना चाहते हो। तो अगर ये चीज़ें अगर एक सिंक्रोनाइजेशन, सिंक्रोनाइज्ड मैनर में अगर सेटल हो जाए तो ज़्यादा ठीक रहेगा ना। पता पड़ता है रोड पहले बना दी, फिर बाद में आती है सिविल लाइन, फोड़ दी रोड को दोबारा, फिर रोड बनती है, बोला अब वाटर पाइपलाइन डालनी है, फिर वापस रोड तोड़ दी, फिर वापस बोले बोले इसमें जो हमें स्ट्रीट लाइट का अरेंजमेंट है वो करना है। क्या है ये? इसमें केवल और केवल रिसोर्सेज का वेस्टेज होता है। जो इंटर एजेंसी नेगोशिएशंस होने चाहिए वो हमारे बहुत कम है। तो मास्टर प्लानिंग में एक प्रॉपर एंगेजमेंट होना चाहिए गवर्नमेंट के अलग अलग डिपार्टमेंट्स का, ठीक है। इसके लिए चेंजेस लाने होंगे और वो चेंजेस लाने का तरीका क्या है, आपको एक ब्रॉड ब्रश तैयार करनी होगी। ब्रॉड ब्रश अप्रोच का मतलब हो गया कि कोई भी काम अगर आप करो तो वहाँ पर ये देखो कि कौन-कौन सी एमिनिटीज़ आपको अवेल करानी है सिटीज़ में। साथ में उस पर्टिकुलर एरिया, ज्योग्राफिकल एरिया को आप अंडरस्टैंड करो कि वहाँ की टेंडेंसी क्या रही हुई है पास्ट में, कि हाँ यार ये तो फ्लड प्लेन एरिया है या रिवर्स का रिवर का कोई कोर्स है, उसको आप अवॉइड करो, ठीक है। तो लोकल स्पेशलिटी को भी ध्यान में रखने की ज़रूरत है।
ठीक है। तो ऐसे में हर एक चीज़ को ध्यान में रख करके प्लान बने और प्लान भी क्विकली बने, डिले नहीं होने चाहिए, रेड टेपिज्म में नहीं फंसना चाहिए कोई भी काम, ठीक है। तब जा कर के लोकल एरियाज़ को ध्यान में रख करके लोकल्स का पार्टिसिपेशन लेते हुए अलग-अलग स्ट्रेटजीज अलग-अलग एरियाज़ के लिए सिटीज़ के डेवलपमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से की जाएगी तो ज़्यादा अच्छा हम टारगेट अचीव कर पाएंगे, ठीक है। तो किसी भी एरिया को अगर हमने डेवलपमेंट में लेके जाना है तो देखो, एक तो प्रॉपर नेगोशिएशन प्रोसेस को फॉलो करने की ज़रूरत है। That means अलग-अलग सिलोज में ऑपरेट होने वाले जो डिपार्टमेंटल एक्टिविटीज़ हैं उनको इंटीग्रेट करो, ठीक है। लैंड जो अवेलेबल है उस लैंड का असेसमेंट होना चाहिए कि भाई आज तक तो केवल और केवल ये देखा जाता है कि ज़मीन का कितना क्या डेवलपमेंट हो रहा है उसके हिसाब से। अब आप regional एनालिसिस करो, एक एरिया क्लासिफाई करो और उस एरिया में आप देखो कि हाँ यहाँ पर कैसे डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ हो सकती हैं, और उसका एक स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन भी होना चाहिए जो भी मास्टर प्लान आप बना रहे हो, ठीक है। और एक चीज़ ज़रूरी है कि लॉन्ग टर्म आउटकम हमें देखना होगा, क्योंकि स्टार्टिंग में हमने क्या देखा कि जब India 100 साल का होगा 2047 में, तब India की 50% पॉपुलेशन सिटीज़ में रिजाइड कर रही होगी। तो उस केस में क्या हो जाता है, लॉन्ग टर्म प्लान तो आपको लेना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं कि हाँ अभी एक बार तो काट दो रे यार कॉलोनीज, बाद की बाद में देखेंगे, ऐसा नहीं। 2047 या 2050 का दिमाग में लेकर के चलो, ठीक है, कि हाँ भाई आधी पॉपुलेशन वो India की 70-80 करोड़ या 85 करोड़ के लगभग लोग अगर शहरों में रहेंगे तब कैसी सिचुएशन हो सकती है, उसके हिसाब से आज ही प्लान करो, तब जा कर के वो सस्टेन कर पाएंगे लंबे समय तक, ठीक है। इसके लिए देखो राइटर्स बोल रहे हैं कि एक स्ट्रेटेजिक प्लान तैयार करने की ज़रूरत है हर 5 साल में, ठीक है। मतलब सिटीज़ के लिए 5 ईयर प्लान की यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। और उसको फिर प्रॉपरली मैनेज किया जाए, एक रिव्यू भी लिया जाए कि कहाँ पर कोई चेंजेस लाने की ज़रूरत है, और एरिया स्पेसिफिक होना चाहिए, वन साइज फिट्स ऑल वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। फिर जाकर के सस्टेनेबिलिटी और डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ कंटिन्यू हो पाएगी। फाइनली राइटर्स ये बोलना चाह रहे हैं कि डेवलपमेंट में हेल्थ, सेफ्टी, वेलफेयर किसकी, सिटीजन्स, इस पर मेन फोकस करो, ठीक है। इसमें कब आएगा, जब लोगों का खुद का पार्टिसिपेशन होगा, जब लोकल चैलेंजेस को ध्यान में रखते हुए आप डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ पर काम करोगे, जब आप वहाँ के लोगों की जो एम्बिशन है उसको फुलफिल करने के लिए आप इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को प्रमोट करोगे, तब जाकर के ये मेन ऑब्जेक्टिव होने चाहिए किसी भी मास्टर प्लान के, क्योंकि अल्टीमेटली सिटीज़ हैं वो किसके लिए बनाई जा रही हैं, सिटीज़ बनाई जा रही हैं सिटीजन्स के वेलफेयर के लिए, बट जिस तरीके से मास्टर प्लान अभी तक इम्प्लीमेंट हो रहे हैं उनमें कुछ कमियां रह जाती हैं जो कि कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट करती रहती हैं। तो ऐसे में rural urban continuum, that means country side and city side town planning दोनों कोहेरेंस में चलनी चाहिए, सेपरेट नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा सोशियो इकोनॉमिक एनवायरमेंटल डेटा को प्रॉपर एनालाइज करने की ज़रूरत है, प्रॉपर रिक्वायरमेंट्स क्या क्या हैं उनको फुलफिल करने की ज़रूरत है, क्योंकि केवल फिजिकल स्पेस बना करके छोड़ दोगे और लोग वहाँ पर परेशान हो तो उसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट तो हम नहीं बोल सकते। तो फ्यूचर जनरेशन की अगर आप वाकई में केयर करते हो तो climate action, economical issue, social integration, ये बड़े क्रूशियल हैं, ये बड़ी निर्णायक भूमिका निभाने वाले हैं, इनको ध्यान रखना ज़रूरी है। एक पार्टिसिपेटरी प्रोसेस होना चाहिए, एक vibrant, inclusive and liveable urban India develop करने के लिए, क्योंकि जब तक लोकल्स को आप इंटीग्रेट नहीं करोगे, जिन लोगों को रहना है उन लोगों की ज़रूरतें, उन लोगों के लिए चैलेंज, उन लोगों के लिए फैसिलिटी आप बना रहे हो, तो उनका ही पार्टिसिपेशन नहीं होगा तो कैसे काम होगा। तो ये एक यहाँ पर इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स था, सिटीज़ को हम कैसे प्लान करें। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है Diversity in unity. देखो, होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने ये कहा है कि जितने भी स्टेट्स हैं हमारे यहाँ पे, बोलो उनके बीच में जब भी बातचीत हो तो हिंदी में ज़्यादा बात करनी चाहिए, ना कि इंग्लिश में। ठीक है, ये बेसिकली बात उन्होंने कब कही, जब पार्लियामेंट्री Official Language कमेटी में वो पार्टिसिपेट कर रहे थे मीटिंग में। तो ये एग्जैक्टली वही चीज़ हो गई है जिसमें हिंदी को Official Language के तौर पे सभी को फॉलो करवाने के लिए कहा जा रहा है, जो कि नाइनटीन सिक्सटीज़ के टाइम पे हुआ था। नाइनटीन सिक्सटीज़ के टाइम पे क्या था, देखो मैं आपको बताता हूँ। जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ था नाइनटीन फिफ्टी में, तो प्रोविज़न कुछ ऐसा था कि आने वाले पंद्रह सालों के अंदर अंदर, मतलब उन्नीस सौ पैंसठ तक का टाइम हो गया, बोला नाइनटीन सिक्सटी फाइव तक हम हिंदी, नाइनटीन सिक्सटी फाइव तक हम इंग्लिश और इंग्लिश को हम Official Language के तौर पे कंटिन्यू करेंगे, साथ में हिंदी रहेगी, और धीरे धीरे फिर आते आते नाइनटीन सिक्सटी फाइव तक इंग्लिश को हम हटा देंगे और हिंदी वहाँ पर हम एक लैंग्वेज बना देंगे। पर जैसे ही नाइनटीन सिक्सटी में पहुँचते हैं, तब जो साउथ इंडियन स्टेट्स हैं जिनकी अपनी खुद की लैंग्वेज है, क्योंकि तब तक स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन ने लैंग्वेज के बेसिस पे अलग-अलग स्टेट्स के फॉर्मेशन की रिकमेंडेशन दे दी थी, जिनमें पहला स्टेट आपको पता है कि आंध्र प्रदेश बन भी चुका था स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन के रिकमेंडेशन से पहले ही, ठीक है, वो भी लैंग्वेज के बेसिस पे ही बना था, ठीक है, तेलुगु लैंग्वेज के लिए। और तब से ही तेलंगाना की डिमांड हो रही है जो हो रही थी, जो कि दो हज़ार चौदह में आकर के फुलफिल हुई। फिर आंध्र प्रदेश के भी दो टुकड़े होते हैं दो हज़ार चौदह में, आपको पता है। पॉइंट यहाँ पर ये निकल के आ रहा है कि लैंग्वेज के आधार पर जब स्टेट्स बने हुए हैं और सब regional या सब नेशनलिज्म ऑलरेडी उनके दिमाग में सेटल है, तो आप अगर इस तरीके का ट्रिगर फिर से दबाओगे कि जी लैंग्वेज के नाम पर तो हिंदी होनी चाहिए, अलग-अलग स्टेट्स के बीच में जो बातचीत हो वो हिंदी में ही होनी चाहिए, तो फिर से वो इशू क्रिएट हो सकता है।
जिसमें साउथ इंडियन स्टेट्स ने ज़बरदस्त तरीके से प्रोटेस्ट किया था, जिसमें जो एक लैंग्वेज जो आइडेंटिटी है ना वो बहुत ही ज़्यादा उनके लिए कहते हैं ना टची है। कारण क्या है उसके पीछे? क्योंकि एक तो हिंदी से पुरानी लैंग्वेजेस हैं वो सारी की सारी, दूसरा कारण क्या है कि उन लैंग्वेजेस का यूज़ करके उन्होंने अपनी तरफ से रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ भी की थी। मतलब जो नेशनलिज्म की भावना है वो उनके यहाँ पर साउथ इंडियन स्टेट्स में इसी तरीके से लिंक्ड है। तो आप कैसे एक कह-, कहते हैं ना कि वन साइज फिट्स ऑल वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो कि सीधा इम्पोज कर दिया। हाँ, ये बात ठीक है कि हिंदी को समझते हैं साउथ इंडियन स्टेट्स में जो भी लोग रहते हैं, या फिर non Hindi speaker, south Indian छोड़ो, नॉन हिंदी स्पीकिंग जो भी स्टेट्स हैं वहाँ पर हिंदी को समझा जाता है, बॉलीवुड की मूवीज़ देखी जाती हैं। पर पॉइंट ये आ जाता है कि जब वो कम्युनिकेट करना चाहें तो उसके लिए अपनी एक तो खुद की लैंग्वेज पर रिलाई करते हैं, दूसरा जब हिं-, जब जिन स्टेट्स के बीच में हिंदी और नॉन हिंदी स्टेट्स के बीच में कम्युनिकेशन होता है तो वो फिर इंग्लिश में प्रेफर करते हैं। तो इंग्लिश एक तरीके की अभी लैंग्वेज जो है उसको एक कहते हैं ना कि कॉलोनियल लेगेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से ना देखते हुए इंटीग्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा जा सकता है। इसके आगे हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स अगर कम्युनिकेट करेंगे तो सीधी सी बात है, नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स में अगर आप हिंदी में ही करिकुला आप या जो गाइडलाइन है या फिर जो भी आपके एंगेजमेंट्स हैं उनको अगर आप नोट डाउन करोगे, डॉक्यूमेंट वाइज अपडेट करोगे, तो वो अपने आप में इस चीज़ को, इशू को कह लेंगे, कह लेंगे कि इम्पोज किया जा रहा है भाई हमारे ऊपर। ठीक है, देखो 1960 के उस दशक में जब ज़बरदस्त तरीके से राइवलरी शुरू हो गई थी ना कि ब-, कि भाई हिंदी हमारे ऊपर थोपी नहीं जाए, तब 1964 में कोठारी कमीशन कॉन्स्टिट्यूट किया गया था और कोठारी कमीशन ने फिर अपने हिसाब से प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन के लिए प्लान भी दिए थे और उन्हीं प्लान्स को ध्यान में रखते हुए थ्री लैंग्वेज फार्मूला आया था। और थ्री लैंग्वेज फार्मूला में क्या है कि जो नॉर्थ इंडियन स्टेट्स हैं या फिर जो हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स हैं उनके तो हिंदी, इंग्लिश और प्लस में एक साउथ इंडियन लैंग्वेज ली जाएगी जिसमें ज़्यादातर संस्कृत को लिया हुआ है। ठीक है, और साउथ इंडियन स्टेट्स के लिए कहा था कि हिंदी, इंग्लिश और अपनी खुद की regional लैंग्वेज जो है, लोकल लैंग्वेज है, वो यूज़ कर ली जाएगी। इस तरीके से ये प्लान, थ्री लैंग्वेज प्लान है, वो फाइनली अडॉप्ट किया गया था। ठीक है, और ये डिमांड हो गई थी कि इंग्लिश को कंटिन्यू करो और हिंदी के साथ साथ में, वही चीज़ अभी बोली जा रही है। इसके अलावा अमित शाह जी ने 2019 में भी एक स्टेटमेंट दिया था वन नेशन वन लैंग्वेज का, तो बोले इन अप्रोचेस को आप थोड़ा सा विड्रॉ करो, प्रॉब्लम हो जाएगी। जब हम इंडिपेंडेंट नहीं हुए थे ना, तब भी regional लैंग्वेजेस को अच्छा खासा समझ में रख करके फिर बाद में बात की जाती थी कांग्रेस की मीटिंग्स में। जैसे ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी की मीटिंग हुई थी नागपुर सेशन 1920 में, उसमें सीधा सा regional लैंग्वेजेस को ध्यान में रखते हुए, आ, उनकी सेंसिटिविटीज़ को समझते हुए फिर बाद में नेशनल स्ट्रगल को कंटिन्यू किया गया था। regional लैंग्वेजेस में कोई भी इस तरीके का आइडिया नहीं था कि कैसे भी करके उनको साइड किया जाए, एक लैंग्वेज में ही आप प्रमोट करो।
ऐसे में तो मासेज ही इकट्ठे नहीं होते, भीड़ ही इकट्ठी नहीं होती। अरे भाई एक तमिल लैंग्वेज बोलने वाले गांव के बंदे को आप हिंदी में क्या समझा सकते हो, ठीक है। सिमिलरली कोई और लैंग्वेज ले लो, वैसे बोलने को तो ये बोला गया है अमित शाह जी के द्वारा कि भाई नॉर्थ ईस्ट में लगभग बाईस हज़ार हिंदी के टीचर्स हमने रिक्रूट किए हैं। नॉर्थ ईस्ट में दसवीं तक की जो एजुकेशन है उसमें हिंदी कंपलसरी करने की बात हो गई है फाइनल। वहाँ के जो रिजीम्स हैं, वहाँ की सरकार है, उन्होंने इस चीज़ के लिए एग्रीमेंट भी दिया है। और नॉर्थ ईस्ट में वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है, लोकल डायलेक्ट्स हैं, बोलियाँ हैं उनकी नॉर्थ ईस्ट में, उनको बोला देवनागरी स्क्रिप्ट, उसमें भी हम यूज़ कर लेंगे जिसमें हिंदी लिखी जाती है, देवनागरी स्क्रिप्ट, ठीक है। तो बोले आप इस तरीके से कंसेंसस क्रिएट करते हुए आगे बढ़ो तो तो बात बने भी, पर एक तरीके से आप अगर इम्पोज करो या फिर इस तरीके की बात चलाओ जिसके चलते मुश्किलें पैदा हो, तो उसको जो कि हम ऑलरेडी टेस्ट कर चुके हैं नाइनटीन सिक्सटीज़ के टाइम पे, ठीक है। तो हमारे पास में ऑलरेडी थ्री लैंग्वेज फार्मूला है, तो इन इस तरीके के सेंसिटिव इश्यूज़ को ना उठाएं तो बोला वही ठीक रहेगा। तो अब आपको करना क्या है, three language formula, Kothari commission, इनके बारे में एक बार आप ज़रूर पढ़ोगे, ठीक है। इनसाइट्स आईएएस का एक पूरा वो है थ्री लैंग्वेज फार्मूला को लेकर के, कोठारी कमीशन जैसे आप टाइप करोगे ना, कोठारी कमीशन यूपीएससी, तो इनसाइट्स आईएएस का आपको एक लिंक मिलेगा, उसमें आप देखना पूरी डिटेल दी हुई है कि एजुकेशन का एवोल्यूशन कहाँ कहाँ से कैसे हुआ, प्रीलिम्स में बहुत हेल्प मिलेगी उससे। आगे चलते हैं, last article shifting to neutral. देखो इस आर्टिकल को हम ऑलरेडी, इस इशू को पहले ऑलरेडी देख चुके हैं कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई है, राधिका पांडे जी का लिखा हुआ आर्टिकल है, जिसमें रेपो रेट चेंज नहीं हुई है, रिवर्स रेपो रेट को जहाँ तक है साइड कर दिया गया है। वजह रिवर्स रेपो रेट की बजाय एक एसडीएफ स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी, ठीक है, ये एक नया सिस्टम अभी इंट्रोड्यूस किया गया है जिसमें ये करा जाएगा कि जब भी आरबीआई को बैंकों के पास में पड़ी हुई मनी को एब्जॉर्ब करना है तो स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी है उसका यूज़ कर लिया जाएगा। अभी फ़िलहाल रेपो रेट चार परसेंट चल रही है, स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी रेट है वो थ्री पॉइंट सेवन फाइव रखी गई है, और इधर जो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी होती है एमएसएफ वो रखी है फोर पॉइंट टू फाइव परसेंट। तो ओवरऑल आप देख सकते हो कि इधर एसडीएफ है, एसडीएफ कितना थ्री पॉइंट सेवन फाइव, क्योंकि होता क्या है रिवर्स रेपो रेट का यूज़ करके आरबीआई बैंकों के पास में एक्सेस मनी पड़ी रहती है ना, उसको एब्जॉर्ब करता है, ठीक है ना, कि भाई आप हमें दे दो हम आपको ब्याज दे देंगे बदले में। पर रेपो रिवर्स रेपो रेट में तो क्या था, आरबीआई के पास पैसा आता था तो उसके बदले में गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ भी हैंड ओवर करनी होती थी। पर एसडीएफ में क्या कर दिया कि पैसा ले लिया जाएगा बैंकों से आरबीआई के द्वारा, ब्याज देना शुरू कर दिया जाएगा, बट यहाँ पर गवर्नमेंट सिक्योरिटी या कोलेट्रल्स का कोई इशू नहीं है। इसका मतलब आरबीआई को थोड़ी और लेवरेज मिल गई है कि बस इंटरेस्ट रेट ही राइज करनी है जब कभी भी, मतलब ये एसडीएफ की रेट है उसी को राइज करना है जब भी बैंकों के पास में एक्सेस मनी हो उसको एब्जॉर्ब करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी 4.25% है, रेपो रेट चार परसेंट है और S D F three point seven five percent है। तो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी जो कि पॉलिसी रेट में हाईएस्ट लेवल पे है, और एसडीएफ है वो लोएस्ट लेवल पे है। तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, पॉइंट फाइव है कि नहीं, या फिर फिफ्टी बेसिस पॉइंट बोल देंगे इसको पॉइंट फाइव परसेंट को। तो ये चीज़ क्या हो गया, ये पॉलिसी कॉरिडोर, तो बोलो पॉलिसी कॉरिडोर पॉइंट फाइव परसेंट तक लेकर के आ गया है आरबीआई। अब देखो महंगाई आपको पता है, क्रूड ऑयल कितना महंगा हो रहा है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने भी ये बता दिया कि साढ़े बारह परसेंट तक जो ग्लोबल फूड प्राइस है वो राइज हुई है, क्रूड ऑयल आपको पता है महंगा हो रहा है, तो इन्फ्लेशन टारगेट भी करना है। इससे पहले भी यूएसए का फेडरल रिजर्व और बैंक ऑफ इंग्लैंड, उन्होंने भी अपनी इंटरेस्ट रेट राइज की थी, तो उसकी वजह से भी हमारे यहाँ पर प्रॉब्लम आई, क्योंकि लोगों ने अपना पैसा निकाल लिया यहाँ से, जो भी इन्वेस्टमेंट था एफपीआई के थ्रू, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के थ्रू, वो निकाल के ले गए। अभी तक तो आरबीआई क्या कर रहा था, केवल और केवल variable rate reverse repo, that means liquidity adjustment facility के अंडर में जो रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट का यूज़ करके और मार्केट में लिक्विडिटी को कंट्रोल कर रहा था। बट अब आरबीआई ने नया मेथड इंट्रोड्यूस किया है जिसको हम बोल रहे हैं एसडीएफ, स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी। ठीक है, काम क्या है इसका, जो मैंने आपको बता दिया। एसडीएफ की रिकमेंडेशन किसने दी थी, उर्जित पटेल कमेटी ने, कि भाई मॉनेटरी पॉलिसी में हमें एसडीएफ को इंट्रोड्यूस करना चाहिए। फिर देखो आरबीआई ने ये जो अभी अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस किया है ना, एसडीएफ जो इंट्रोडक्शन हुआ है, इससे संबंधित फाइनेंस एक्ट 2018 में पहले ही अमेंडमेंट आ चुका था। मतलब ये कि जब बजट आया था 2018 में जो इंट्रोड्यूस हुआ था, उसमें जो तो फाइनेंस एक्ट था ना, उसमें आरबीआई का एक्ट है ना 1934 का, उसमें पहले ही अमेंडमेंट कर दिया था कि आरबीआई को अलाउ कर दिया गया था पहले ही कि आप एसडीएफ जैसी फैसिलिटी का यूज़ कर सकते हो, और एसडीएफ की फैसिलिटी अभी आरबीआई ने स्टार्ट भी कर दी है। बाकी बचा हुआ आर्टिकल उस पर एक बार आप खुद नज़र डालोगे, कारण कि चीज़ें वही हैं जो हमने पहले डिस्कस कर ली हैं। ठीक है, और बाकी ये ज़रूर देख लेना कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ एक तरीके की जी सैप का प्रोग्राम क्या था, ठीक है, ट्विस्ट, ऑपरेशन ट्विस्ट क्या था। ओपन मार्केट ऑपरेशन में तो सिंपल सी होती है, आरबीआई जो है मार्केट से लिक्विडिटी को मैनेज करने के लिए, अगर मार्केट में लिक्विडिटी ज़्यादा है तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को बेचता है, और अगर मार्केट में लिक्विडिटी कम है तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को खुद खरीदता है, जिससे मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा घूमे। तो जी सैप और ऑपरेशन ट्विस्ट के बारे में प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से एक बार पढ़ लेना डिटेल में, ठीक है। और यील्डिंग के बारे में आपको पता होना ही चाहिए कि अभी 7.12% के लगभग गवर्नमेंट सिक्योरिटी यील्ड चल रही है। इसका मतलब क्या हो गया कि जिसने भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ ले रखी हैं, ठीक है, उन सिक्योरिटीज़ में होल्डर है ना, वो नुकसान में जा रहा है अभी। कारण कि जो अब नया बंदा खरीदने आएगा ना उस होल्डर से, उस गवर्नमेंट सिक्योरिटी को, उसको ज़्यादा फ़ायदे देने पड़ेंगे। तो अगर फ़ायदा न्यू परचेजर को अगर फ़ायदा हो रहा है तो डेफिनेटली होल्डर को तो नुकसान ही होगा, क्योंकि कुछ ना कुछ इसको कंपनसेशन देना पड़ेगा तब जाकर के ये खरीदेगा। तो वो साढ़े सात परसेंट जो है वो अपने आप में नुकसान वाली चीज़ होती है। और गवर्नमेंट भी अगर नई सिक्योरिटी इशू करती है तो उस केस में भी गवर्नमेंट को भी नुकसान रहता है, इस केस में ज़्यादा यील्डिंग रहती है। क्यों? क्योंकि मार्केट से पैसा खींचने के लिए गवर्नमेंट को ज़्यादा फ़ायदे देने होंगे इन्वेस्टर्स को।
तो इस तरीके से पूरा सिनेरियो है। ये अच्छा आर्टिकल है, एक बार ज़रूर पढ़ोगे क्योंकि इस इन मुद्दे को हमने इस मुद्दे को हमने डिटेल में पहले देख लिया तो बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। ठीक है, thank you very much. Discussion यहीं ख़त्म है।